हेलो, नमस्कार। तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ मॉड्यूलर किचन और इसके अंदर किसी पर कौन से प्रकार का ये जो मटेरियल यूज़ किया है वो आपको दिखाने वाला हूँ। तो आज मैं अभी आपको ये दिखा रहा हूँ मैं प्लेटफार्म के अंदर कौन सा मटेरियल यूज़ किया है, सामने दीवार पे कौन सा मटेरियल यूज़ किया है, कौन सा कलर का लेमिनेट यूज़ किया वो दिखाने वाला हूँ। तो आपको मॉड्यूलर किचन इस तरीके से दिखाऊँगा और किस प्रकार से हम लोग इसको काम किया है। तो ये पहले ब्लू पल जो ग्रेनाइट है, ये इम्पोर्टेड मटेरियल है, ये रात को ग्रे और सिल्वर कलर चमकता है इस तरीके से। और आ, ये सामने का जो प्लेटफार्म के साथ में सामने जो दीवार है उसको हम कंपोजिट मटेरियल लिया है, जो प्लेटफार्म और इसका लाइट और डार्क ग्रे का कलर कॉम्बिनेशन के साथ में। उसके बाद में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि नीचे जो वुडन कलर का फर्नीचर है, ये डबल डोर है देखिए, और इसके नीचे अंदर जो है सेल्फ लगा गया है, वो जो साइज़ के हिसाब से लगाया हम लोग ने। और उसके बाद में साइड में एक सिंगल डोर है, वो ग्रे कलर लेमिनेट है सिल्वर का, वो अंदर सेल्फ है। इसके बाद में यहाँ पे तीन ड्रॉर लिया है, ड्रॉर में ऊपर से हम लोग देखिए इस तरह की कटलरी एक बनाई गई है S S three zero four का। उसके बाद में नीचे एक ड्रॉर बनाया प्लेन में, उसके अंदर आप कप बसी या प्लेट ग्लास कुछ भी रख सकते हैं। उसके बाद में नीचे बना है बड़ा ड्रॉवर जिसमें भगोले टॉप या कुछ भी आप बड़ा सामान कुछ रख सकते हैं। बाद में बाजू में बनाया सिंगल डोर जो ग्रे लेमिनेट कर लिया सिल्वर में, यहाँ पे अंदर सेल्फ लिया है, डब्बे के हिसाब से अंदर सेल्फ लगाया है। बाजू में डबल डोर जो वुडन कलर लेमिनेट में है उसके अंदर भी सेल्फ लगाया है, बड़े डब्बे के हिसाब से इसको सेल्फ का सेल्फ फिटिंग किया है। उसके बाद आपको यहाँ देख रहे हो प्लेटफॉर्म ऊपर ये दिया है एक माइक्रो ओवन वेयर का सेल्फ, ये है फोल्डिंग इस तरीके का देख सकते हैं आप, इस पे आप माइक्रोवेव ओवन ऊपर रख सकते हैं इस तरीके से। जब नहीं ज़रूरत है तो इसको इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं आप। उसके बाद में बाजू में लिया है हम लोग ने चिमनी, तो चिमनी के नीचे चूल्हा आएगा, यहाँ से गैस स्टोव आएगा। इसके बाद ऊपर जो है इसके डबल डोर है, डबल डोर के अंदर से गैस चूल्हे चिमनी का पाइप बाहर गया है। तो इस तरीके से हम लोग ने बाजू में लिया है वुडन कलर लेमिनेट और सर्कल वाला देखिए आप कांच अंदर लिया है जिसके अंदर फ्रॉस्टेड ग्लास है, ये डबल डोर है, अंदर कांच का सेल्फ लिया गया है इस तरीके से, और अंदर ऊपर जो लाइट का वायर दिया है उस पर लाइट लगाएंगे। तो उस ऑल ओवर ये जो ऊपर है ऑफ वाइट कलर लेमिनेट है विथ स्टोरेज, अंदर सेल्फ लिया है स्टोरेज डब्बे के हिसाब से। ऑफ वाइट इसके लिए ले गए हैं आप देखिए डबल डोर ये यहाँ से पाइप गया है चिमनी का।
यहाँ से चिमनी का पाइप जाने के बाद पूरा यहाँ से पूरा बाहर निकल जाता है। तो ये डबल डोर फिर बाद में बाजू में है, यहाँ भी लिया है तो यहाँ पे छोटा स्टोरेज और पाइप यहाँ से चिमनी का जा रहा है बाहर से। आप एल टाइप या डोर देख रहे हैं, इसके अंदर से पाइप चिमनी का जो आपको दिख रहा है वो पाइप उधर से सीधा जाके ऐसे बाहर चला जाता है, वहाँ से चिमनी का पाइप। तो हमने पाइप को भी साथ में कवर किया है। ये वुडन सिल्वर ग्रे और लेमिनेट का पूरा हम लोग ने जो कॉम्बिनेशन किया आपको दिख रहा है। तो ये डार्क नहीं है, इसके लिए लाइट में किचन बड़ा दिखता है। और वुडन कलर में सिल्वर ग्रे में पूरा लेमिनेट कॉम्बिनेशन हाईलाइट प्लेटफार्म और वॉल टाइल किया है। नीचे सिल्वर और वुडन का लेमिनेट लिया गया। अब हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे सर्विस प्लेट को बाजू में टॉल यूनिट। तो टॉल यूनिट के बाजू साइड में क्या किया हम लोग देख सर्कल में सेम ग्लास डाला हुआ है, वुडन कलर का पूरा आपको लेमिनेट लिया गया है। सेम पैटर्न सामने डोर पे लिया गया है, इधर रिपीट किया है। तो यहाँ पे देखिए सर्कल में राउंड में सेम ग्लास दिया गया है, फ्रॉस्टेड ये डबल डोर है, इसके अंदर कांच का सेल्फ लगाया गया है स्टोरेज में। उसके बाद नीचे फिर से एक डबल डोर है, आप देख सकते हैं। ये डबल डोर क्या है, ग्रेनाइट का है, मतलब ये प्लेटफार्म है, प्लेटफार्म पूरा हम लोग ने अंदर तक लिया, आप देख सकते हो प्लेटफार्म पूरा अंदर तक लेने के ये कारण है कि यहाँ पे आप मिक्सर ग्राइंडर रख सकते हैं और साइड से आपको एक डोर दिया है जो प्लेटफार्म के अंदर आ सकता है। आप इस तरह के देख सकते हैं, मेरा हाथ अभी वहाँ से अंदर से हाथ इधर आ गया, यहाँ से मिक्सी लिया, प्लेटफार्म पे बाहर निकाला, यूज़ किया, वापस अंदर रख दिया। इस तरीके से ये हम लोग ये डोर को बनाए हैं और अंदर से यूज़ कर सकते हैं। बाद में फिर से नीचे डबल डोर है, साइज़ के हिसाब से अंदर सेल्फ लगा दिया, आप देख सकते हैं, वो डब्बे के हिसाब से रखना पड़ता है हम लोग को। तो ये पूरा टॉल यूनिट वुडन कलर का लिया है। फिर सर्विस प्लेट के बाजू में सिंक है यहाँ पे, तो सिंक को या ड्रेन बोर्ड लिया है। बाजू में देखिए यहाँ प्लेन ड्रॉवर लिया है, नीचे भी S S three zero four के ये तीनों ड्रॉवर लिए गए हैं, बड़े छोटे उस हिसाब से। बाद में यहाँ पे कटलरी लिया गया है जो आपको दिखा सकते हैं, कटलरी ड्रॉवर है थ्री जीरो फोर का। उसके नीचे है जो है कप बसी प्लेट का, जो आप प्लेट और कप रख सकते हैं। इसके नीचे है थाली बड़ा और छोटा थाली रखने के लिए आप रख सकते हैं। साइड में वुडन कलर का वहाँ पर डबल डोर है, यहाँ पे डस्टबिन होल्डर और आप डिटर्जेंट होल्डर रख सकते हैं। बाद में सर्विस प्लेट के ऊपर जो है क्रॉकरी कैबिनेट है, यहाँ पे देखिए डबल डोर छोटे हैं और यहाँ पे नीचे हाइड्रोलिक पंप वाले डोर हैं। बाजू में देखिए ये भी हाइड्रोलिक पंप डोर लगा है जिसमें ग्लास लगाया हुआ डोर के अंदर। ये डबल डोर है हाइड्रोलिक पंप वाले, आप देख सकते हैं ये हाइड्रोलिक पंप है। इसके ऊपर भी हम लोगों ने डबल डोर बनाया, एक वुडन का, एक सिल्वर ग्रे लेमिनेट का। स्टोरेज के हिसाब से आप देख सकते हैं क्रॉकरी कैबिनेट। ऊपर बड़ा स्टोरेज बना है, बड़े डब्बे के हिसाब से, या बड़ा कोई स्टॉक रख सकते हैं आप महीना पंद्रह दिन का। तो यहाँ पे पूरा ये स्टोरेज कैबिनेट किया है।
इस तरीके से हम लोगों ने पूरा ये वॉल पे भी है, वॉल पे पूरा आपने कंपोजिट मटेरियल लिया गया है डिज़ाइन का। ऑल ओवर ये किचन इस तरीके से मॉड्यूलर किचन को हम लोगों ने बनाया है। तो आप अगर जब तक मेरे चैनल को ये पूरा कॉम्बिनेशन किया तब तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए और फॉलो भी कीजिए। तो ये मैंने मॉड्यूलर किचन बहुत ही इंडियन मटेरियल के अंदर बनाया हूँ, मजबूत बनाया हूँ और ये पंद्रह से बीस साल तक इसको कुछ नहीं होता, ये गारंटी हमारी है। धन्यवाद।